दोस्तों, अगर आप Kotak Net Banking के अंदर लॉगिन करना चाहते हो लेकिन आपको आपका पासवर्ड याद नहीं है तो रीसेट कैसे करना है ये बताने वाला हूँ आज के इस वीडियो में। चैनल पर अगर आप नए हो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये जो पर्टिकुलर प्रोसेस है मैं अपने लैपटॉप के ऊपर दिखा रहा हूँ, लेकिन सेम प्रोसेस आप आपके मोबाइल फ़ोन के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो। अब सबसे पहले तो आपको कोई एक ब्राउज़र ओपन करके Kotak Net Banking सर्च करना है। Kotak Net Banking यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है और नेक्स्ट पेज पे लॉगिन करने का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपको C R N number, user name और कार्ड नंबर डालना है लॉगिन करने के लिए, पासवर्ड एंटर करना है और फिर आप लॉगिन कर सकते हो। लेकिन आपको पासवर्ड पता नहीं है तो यहाँ पे देखिए forgot C R N, user name और पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाता है, तो इसे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे तीन ऑप्शंस मिल जाएंगे, जिसमें से जो लास्ट ऑप्शन है I want to generate my password, ये पर्टिकुलर ऑप्शन आपको सिलेक्ट कर लेना है। और नेक्स्ट पेज पे सी आर एन नंबर आपको एंटर करना होगा। सी आर एन नंबर नहीं होगा तो यूज़र नेम या फिर कार्ड नंबर आप एंटर कर सकते हो। अब देखो, जिन्हें सी आर एन नंबर एंटर करना होगा और उनको पता नहीं है कि सी आर एन नंबर कहाँ पे है, तो अगर आपके पास डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड है तो उसके ऊपर आपको सी आर एन नंबर मिल जाएगा। तो वो नंबर एंटर कीजिए और सिंपली नेक्स्ट ऑप्शन पे टैप कीजिए। सी आर एन नंबर मैंने एंटर कर दिया है, नेक्स्ट ऑप्शन पे टैप करेंगे। यहाँ पे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपको एंटर करना होगा और नंबर एंटर करके नेक्स्ट पे टैप कीजिए। नंबर भी एंटर कर दिया है, नेक्स्ट पे टैप करेंगे। अब यहाँ पे आपको जो है रजिस्टर्ड नंबर के ऊपर ओ टी पी मिलेगा और आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी के ऊपर ओ टी पी मिलेगा, तो वो यहाँ पे एंटर कर दीजिए। ओ टी पी एंटर करने के बाद नेक्स्ट पे टैप करेंगे। अब यहाँ पे authenticate using Kotak mobile banking app का ऑप्शन आपको मिल रहा है। तो अगर आपको को, Kotak mobile bank application से कुछ करना होगा तो आप ये प्रोसेस जो है फॉलो कर सकते हो कि आपको Kotak मोबाइल बैंकिंग ऐप के अंदर लॉगिन करना है। यहाँ पे तीन डैश वाले मेन्यू के अंदर जाना है। अगर आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे अप्रूव net banking request का ऑप्शन मिल जाता है। एम पिन एंटर कीजिए या बायोमेट्रिक यूज़ कीजिए और फिर अप्रूव कर सकते हो। लेकिन आपको पासवर्ड अब रीसेट करना है तो ट्राई अनदर ऑप्शन के ऊपर हम टैप करेंगे। अब यहाँ पे आपको कार्ड नंबर एंटर करने के लिए पूछेगा, तो आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट के या फिर फॉरेक्स कार्ड नंबर जो है एंटर कर सकते हो। कार्ड नंबर एंटर कर दिया है, नेक्स्ट पे टैप करेंगे। अब यहाँ पे कार्ड के बेसिक डिटेल्स आपको एंटर करने होंगे, जैसे कि एक्सपायरी, सीवीवी और कार्ड का पिन। सारी डिटेल्स फिलअप करने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर टैप करना है और इसके बाद दोस्तों आपको नया पासवर्ड सेट करने का ऑप्शन जो है यहाँ पे मिल जाएगा। तो न्यू पासवर्ड यहाँ पे आप एंटर कर सकते हो। अब न्यू पासवर्ड जनरेट करने के लिए क्या-क्या कंपलसरी है वो आप यहाँ पे नीचे देख पाओगे। ये चीज़ें आप पढ़ सकते हो और उस हिसाब से आपको नया पासवर्ड जनरेट कर लेना है। नया पासवर्ड एंटर करोगे, उसके बाद में नया पासवर्ड दोबारा से री एंटर करना है और फिर कंटिन्यू ऑप्शन पे टैप करना है। अब न्यू पासवर्ड दोस्तों मैंने यहाँ पे दो बार एंटर कर दिया है। सिंपली कंटिन्यू के ऊपर टैप करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो न्यू पासवर्ड सेट का ऑप्शन आ गया है, यानी कि हमने जो है नया पासवर्ड सक्सेसफुली सेट कर दिया है। तो आप कुछ नहीं करना है, आपको सिंपली लॉगिन ऑप्शन पे जाना है यहाँ पे और लॉगिन ऑप्शन पे जाके आप सी आर एन नंबर, नया पासवर्ड एंटर करके आपका सिंपली नेट बैंकिंग का लॉगिन जो है कंप्लीट कर सकते हो। तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में, यही सिंपल तरीका है पासवर्ड रीसेट करने का। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।